हैलो मित्रो हमारे चैनल पर आप सभी भाईंट का भॉहत है स्वागत है में जादूगार राजु गॉरख पूरी मैं फिर से एक निया जादू एक निया ट्रिक कुईन का लेक मैंचिस का मैंचिस का जादू है असाथी कौईन का जादू मैं मैंचिस के माध्यम से इस कौईन को वैनिस करके दिखाऊंगा गायब करके दिखाऊंगा तो मित्रो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, मैं जादू को आरम कर रहा हूँ, आप देखेंगे यह जादू होता कैसे है, मित्रो, मैं चीज के माध्यम से और इस कोईन के माध्यम से मैं इस जादू को करने जा रहा हूँ, आप देखेंगे यह जादू होता कैसे है, तो पहले हम दिख खादे खोल कर की होता कैसे है तो आप देखेंगे अ यह देखेंगे कि यह देखेंगे खाली है देखिए आपके नजरों के सामने यह बिल्कुल खाली है यह बिल्कुल खाली है और इसमें इस खाली में मैं एक क्वाइन का सिक्का रख रहूंगा आपके नजर के सामने इसे यह खाली है मैं इसमें आपके सामने यह रख दिए रखने के बाद इसे हम बंद कर देते हैं अब मैं इसमें छोटा सा जादू करूंगा जिससे क्वाइन कि वेनीस हो जा तो मित्रों अब मैं इसे खोल का दिखा दे रहा हूं कि यह कोईन वेनीस हो चुका है चैक यह देखिएगा कोईन गायव हो चुका है यह देखिए कोईन गायव हो चुका है देखिएगा यह देखिए कोईन गायव हो चुका है तो मित्रो हम इसे कई तरह से भी दिखा सकते थे तो मित्रो मैं इसे इस तरह भी दिखा दे रहा हूं आप सोच रहे होंगे कि देखिएगा कोई इसके अंदर नहीं है लेकिन मैं फिर से मैं इसमें एक मंत्र पढ़ूँगा और फिर आजाएगा तो मित्रो मैं जादू को पढ़ रहा हूँ आबरागडाबरा कोई वापस आजा तो मित्रो मैंने इसे पढ़कर आप कोई को मंगा चुका हूँ तो आप देखेंगे कि कोई आ चुका है यह देखिएगा कर देखिए क्वाइन आ चुका एंड़ लॉड आ चुका है क ballet कि आठाल देखा दे रहा हूं विश्दित रहा और देखिए लाइक कीजिएगा हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा साथ इसाथ बिल आइकन दबाईएगा जिसे मेरा हर कि वीडियो आप सबसे पहले देख सकें तो मित्रो मैं इस जादू का रहस जादू का ट्रिक मैं आपको बताने जा रहा हूं तो हैंब आफ अन तक देखिएगा तब ही आप समझ पाएंगे अगर स्केप करेंगे तो बीच में कट जाएगा कर से कैसे बपर तू मित्रो मैं इसलिए कह रहा हूं कि आप अन तक देखिएगा देखने के बाद इसे launches आँभी शेम् vị्त घाण पर नहीं Scott एक कोईन की जरूद पड़ती है यानि एक शिक्का की जरूद पड़ता है एक शिक्का की जरूद पड़ता है प्लस तो माचिस की जरूद पड़ता है इसमें इस तरह से दो आप माचिस ले लेंगे माचिस की डपी माचिस की डपी लेने के बाद आप इसे करेंगे क्या इसे क इसमें प्रतिल्ली भरा होगा इसे निकालने के बाद अब इसे क्या करेंगे आप इसे नहीं काटना है काटना है सामने वाला जो फेस दिखार दे रहा है यहां से इस पूने को काट देंगे और इस तरह इधर भी काट देंगे, तो काटने के साथ, जब आप इसे काट देंगे, तो काटने के बाद सेम इस तरह हो जाएगा, यह देखिएगा, जब आप काट देंगे, तो हमने क्या कि यह कैंची से काट दिये, और काटने के बाद इस तरह से हो जाएगा, यह खाली रह और दूसरा डबी भी इसी तरह से दूसरे कभी इसी तरह से आपको काटना है यानि इसे दूसरा भी काटने के साथ ही जब हम काट लेंगे दोनों को तो हम इसके अंदर इसे रख देती हैं यह देखिएगा इस तरह से एक हम इसके अंदर डाल देते हैं और डालने के बाद अब हमें जभ दिखाना है तो यह दिखाएंगे आपको जो तरह से कि किस तरह से मने मैजिक दिखाए जाता है तो तरह से दिखा रहा हूं तो यह दिखाते है कि खाली है इसमें कोई तिलि कोई नहीं है औरे बिलकुल खाली है अब हमारे पास एक शिक्काह है और दीत को आपके आंखों के सामने और इसमें डाल देतों डाले बादцию से बन कर देते्eté बंद करने के बद अब क्या करते हैं यह जो है कि यहां इस तरह से पकड़ लेते हैं यहां यहां पकड़ेंगे टो यह इसके उजञे से दब जाएगा तो जब जाएगा इसे आप अराम से निकालने के बाद आप दिखा देंगे कि देखिए क्वाइन वैनिस हो चुका है काई मैंने क्वाइन गाइब हो चुका है तो इस तरह से मैजिशियन गायब करके दिखाते हैं फिर इसे बंद करते हैं अब बंद करने के बाद करते हैं मैं फिर से मैं मंतर पढ़ रहा हूं तो अपना आबरा की डाबरा पढ़ते हैं पढ़ने के बाद फिर क्या करते हैं फिर उसी तरह से इसको इस तरह से खिंचते हैं तो खिंचने है कि देखिए क्वाइन आ चुका है तो इसमें इसका यही राश है कि जब आप कर देखा देर हूँ जब यह मादी आंदर डबी के अंदर यह वाला भाग रहता है यह भाग बाहर निकाल देते हैं तो जब यह भाग बाहर निकाल अच्छा लगा हो तो आप लोग लाइक कीजेगा हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा साथ हिसाथ बेल आइकन आल बटन पर दबा दीजिए जिससे कि मेरा हर वीडियो आप सबसे पहले देख सके इसी के साथ मैं बिदा ले रहा हूं बाई ओके टाटा